निजी स्कूल सरकार के नियमों का पालन कर रहे हैं और फीसों के मामले में परिजनों को कोई भी तंग नहीं किया जा रहा है। यह बात निजी स्कूल एसोसिएशन के अध्यक्ष सुमेश शर्मा ने पत्रकारों से कही। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में निजी स्कूलों की आर्थिक हालत काफ़ी पतली हो रही है, जिसके कारण स्कूल प्रबंधकों को खर्चा चलाना मुश्किल हो रहा है। उन्होंने कहा कि सरकार के दिशा निर्देशों के तहत ही वो ट्रांसपोर्ट तथा एनुअल फीस बहुत कम मात्रा में वसूल कर रहे हैं। उन्होंने पत्रकारों को कहा कि उनकी बसें स्कूलों में खड़ी हैं और उनके खर्चे लगातार स्कूलों को उठाने पड़ रहे हैं। उन्होंने परिजनों के आरोपों को निराधार बताया और कहा कि किसी भी परिजन को स्कूल की फीसों के लिए तंग नहीं किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जिन परिजनों की नौकरी खत्म हुई है, उनकी पूरी मदद की जा रही है और आगे भी की जाएगी।
मुश्किल तो ये आई है कि बहुत से पेरेंट्स ने ये सोच के रखा होता है कि जिस दिन हमारा हमारा रिज़ल्ट निकलेगा, उसी दिन हम पैसे भी जमा करवा के आएंगे और अपना रिज़ल्ट भी लेकर के आएंगे। सभी स्कूलों ने अभी तक 40 लाख से लेकर के 70 लाख 80 लाख तक पेंडेंसी बनी हुई है सभी स्कूलों की, जो कि अभी तक भी नहीं मिल पाए हैं।
सर, आज स्थानीय विधायक सतपाल रायजादा से मिले तो क्या आपने प्रदान प्रदान किया बातों का?
हम आज माननीय विधायक साहब से मिले, उनके आगे हमने अपना एक पक्ष रखा है कि स्कूल वालों की भी कुछ बातें सुनो, उनकी भी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, उनको समझो और उनको सुनो। सबसे पहले ट्रांसपोर्ट चार्जेस को लेकर के बात हुई, जिसमें हमने उनको बताया कि सिर्फ और सिर्फ हमारा डीजल का खर्चा ही बचता है, बाकी के जो सारे खर्चे, सारे टैक्सीज, सारे इंश्योरेंस से लेकर के बाकी जितने भी वो सारे खर्चे हैं वो सारे के सारे चल रहे हैं। हमने विधायक साहब से ये बात कही है कि हमारा पक्ष उठाएं विधानसभा में और स्कूलों के टैक्स को भी पंजाब की तर्ज के ऊपर स्कूलों के बसेस का जो टैक्स है उसको ख़त्म करवाया जाए।
सर, ये स्कूलों में, कुछ स्कूलों में ये है कि एडमिशन जो एनुअल चार्ज होता है तीन टर्म में होता है, तो इस पे आपका क्या निर्णय है?
नहीं, एनुअल चार्जेस स्कूल चलते ही एनुअल चार्जेस से हैं। एनुअल चार्जेस बहुत ज़रूरी हैं। बाकी आ, हम हमारी एसोसिएशन ने ये पास किया कि हम पूरा न, जो जितना एनुअल चार्जेस बनता है वो पूरा नहीं ले रहे हैं, खाली सत्तर परसेंट ही तो हम पेरेंट्स से डिमांड कर रहे हैं।
सर ऐसा है कि पेरेंट्स का कहना है कि ऑनलाइन क्लासेस में ज़्यादातर उनको ही बच्चों को पढ़ाना पड़ता है। जब कहते हैं उनको ही बच्चों को ज़्यादा पढ़ाना पड़ता है तो वो फीस किस चीज़ की दें?
नहीं, ये पेरेंट्स का मैं यहाँ पर ये थोड़ा सा बात क्लियर करना चाहता हूँ। यहाँ पर कहीं ना कहीं कोई मिसकम्युनिकेशन गैप है, ऐसी बात नहीं है।
ऑनलाइन पढ़ाने के लिए हमारे टीचर्स को बड़ी भारी मेहनत करनी पड़ती है, लेक्चर तैयार करना पड़ता है। रात के आठ आठ बजे तक हमारे टीचर्स हैं उसको मेहनत करके उस लेक्चर को तैयार करते हैं। फिर पेरेंट्स साथ में बैठे होते हैं तो पेरेंट्स को भी थोड़ा बहुत साथ में कोऑपरेट करना पड़ता है ताकि बच्चे को पूरी तरह समझ आ सके।
सर, लॉकडाउन में जिन लोगों की नौकरी चली गई, धंधे चौपट हो गए, तो उनको बच्चों को कैसे राहत देंगे आप?
हम एक बार मैं फिर जहाँ पे क्लियर करना चाहता हूँ, लॉकडाउन के तहत अगर किसी की नौकरी गई है तो वो हमें मिले और हमें प्रूफ दे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वो स्कूल वाले सहानुभूतिपूर्वक उसके बारे में सोच सकते हैं, उसकी फ़ीस को भी कम कर सकते हैं या माफ़ कर सकते हैं।
प्रधान जी अभी विधायक महोदय से आप मिले उन्होंने क्या आश्वासन?
उन, उन्होंने तो यही कहा कि मैं से, हमारा जो आ, हम पक्ष रखा है कि उन्होंने ये कहा कि आपका पक्ष ठीक है, आपकी जो जायज़ मांग है वो हम मैं सरकार के आगे रखूँगा।
हिमाचल सरकार ने जो टैक्स के लिए नोटिस दिए हैं वो कितना टैक्स बनता है या कितना टैक्स की डिमांड की?
वो जितना भी खड़ी बसों का, जितना जो चलती बसों का टैक्स था वो पूरे के पूरे टैक्स की डिमांड हमसे कर रहे हैं। सभी स्कूल वालों को नोटिस आ रहे हैं कि पैसेंजर टैक्स ये दूसरे टैक्स ये टैक्स जमा करवाओ।
सर, सरकार लोगों में ये रोष है कि सरकार की स्कूल एसोसिएशन को लॉबी को बड़ी बड़ी लॉबी को खुश करने के लिए ऐसे निर्देश निकाल रही है।
नहीं, ऐसी ऐसी बात नहीं है। सरकार को माननीय हाई कोर्ट के डायरेक्शंस हैं, सरकार ने हाई कोर्ट के डायरेक्शंस के मुताबिक ही नोटिफिकेशन करी है, ऐसी कोई बात नहीं है। सरकार को भी पेरेंट्स का उतना ही दर्द है।
सर आप क्या चाहते हैं सरकार आपके टैक्स सारे माफ़ कर दे या कुछ परसेंट कर दे या फिफ्टी परसेंट कर दे?
नहीं, मैं तो ये कहना चाहूँगा कि जैसे हरियाणा में या बाकी स्टेटों में बसेस के ऊपर टैक्स नहीं है, पंजाब स्कूल की बसेस के ऊपर टैक्स नहीं है, प्लस पंजाब ने 31 मार्च तक सभी तरह की प्राइवेट बसेस का टैक्स माफ़ किया है, तो कम से कम हमारे भी टैक्स जो है वो सारे माफ़ होने चाहिए।
कल को यही बात को लेके अभिभावक भी आए आगे कि हमारी फीसें भी माफ़ की जाए जब आपके टैक्स माफ़ हो गए।
टैक्स माफ़ होंगे तो उसमें ट्रांसपोर्ट चार्जेस के लिए ना जी, स्टडी एक अलग चीज़ है, ट्रांसपोर्ट एक अलग चीज़ है। अगर वो ट्रांसपोर्ट चार्जेस के हमारे टैक्स माफ़ करते हैं, कम कर देते हैं या माफ़ करते हैं, तो हम भी ट्रांसपोर्ट चार्ज, चार्जेस नहीं लेंगे।
फीस पहले भी वही थी आज भी वही है।
फीस तो इतनी, वो पिछले साल भी तो इतनी थी, फीस तो वही उतनी ही है।
तो ट्यूशन फीस और में कोई फ़र्क नहीं पड़ा फिर।
नहीं, ऐसा है ना, कई स्कूलों ने ट्यूशन फीस के अलावा जो एक्स्ट्रा चार्जेस अलग से लेते हैं, कई स्कूल हैं वो अलग से कोई चार्ज लेते नहीं है, वो लेते ही खाली ट्यूशन फीस है। जैसे हमारा स्कूल है, हम खाली ट्यूशन फीस ही लेते हैं, बाकी तो एक्स्ट्रा चार्जेस लेते नहीं हैं। हमारे के और स्कूल हैं जो एक्स्ट्रा चार्जेस भी लेते हैं और जो एक्स्ट्रा चार्जेस लेते हैं उन्होंने माफ़ भी किए।
सर, ऐसे हिमाचल प्रदेश में कुछ स्कूलों ने बिल्डिंग फंड, अन्य फंड ले ले रहे हैं, तो क्या आप भी ले रहे हो उना में?
नहीं, ऐसा नहीं है, कोई भी स्कूल बिल्डिंग फंड नहीं ले रहा है। एक एनुअल चार्जेस एक, एक छोटी सी अमाउंट होती है और जो जिसके मुताबिक पूरे साल के खर्चे चलते हैं तो वो लिया जाता है जी।
ऊना से Aapka Faisla TV के लिए जिला ब्यूरो चीफ जीवन शर्मा के साथ अनुबाला की रिपोर्ट।